हेलो फ्रेंक्स हेल्थी दिस्वई में आपका स्वागत है आज हम पतंदील पनील से बहुत स्वाधिस्ट ठाई बनाता के तयार करेंगे एक इनमारी ये खाने में बहुत स्वाधिस्ट लगती है बनाना बहुत आसान है इसके लिए हम में दोकर बनेल नील को हम बारिप टुकड़ं में काटेरें में डालेंगे अगर आपके पास कंदेंसमील्क में और इसमें आप 100 ग्राम दूद के उपर मलाई होती हो लिसकते हैं और चीनी तो हमें चीनी की कोई जरुवत नहीं है के बल्दोची जोसे ये मठाई बनकर के तयार होगी कंडेंस मिल्क और पनीर डाल देंगे कंडेंस मिल्क 200 ग्रफ इसको हमने एकडम से कपेष्ट बना लिया है कड़ाई में एक चमच हमने गी डाला है गी को अच्छे से इस तरह से पूरी कड़ा लेंगे गयाज दीमी रखेंगे इस प्रोसिस को पने में 2-3 मिएट लगेंगे इस तरह से रुमाते रहें इससे चित्के नहीं है और गी हमने ठंडा होने लें और हाथ में लें इस तरह से आप लागर के देखिए तो ये विव्कुल टॉट हो रहा है कि इस तरह वह जाना चाहिया हमारा मिक्षर हम्रा तैयार ज्ञादे इसे ओगर कोक नहीं करना बरतन में लिका लेंगे इससे इतना ठंडा होने देंगे ताकि हम इस इस तरह से करेंगे इस तरह से शेप दे देंगे इस तरह से सभी को इसी तरह से बना के त्यार करेंगे एक और बना के दिखाती हूं मैं तरह से करेंगे ना करेंगे दोना थेलियों के बीच में रखते हैं तरह से लंबा करेंगे तरह से थोड़ा रोल करते हुए तरह से सभी म इस तरह से लगा रही हुए पूरे पनी लगा रही हुए आप चाहें तो पूरे पर लगा सकते हैं इससे स्वाद पर कोई फरक नहीं पड़ता बस मिठाई हमारी देखने में अच्छे लगती है टेश्ट में कोई अंतर नहीं आता हमारी मिठाई बन करके तैयार है खाने में बहुत ही स्वादेश लगती है और बनाना इंतमासा है आप इसे बनाईए अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आया तो प्ले सेस्क्रेबरो कीजिए लाइप कीजिए शेर कीजिए हम मिलते हैं ये वीडियो में एक नई रेशिपी क इसा थेंक यू